दोस्तों, जब आप ऑनलाइन पढ़ाने की बात करते हैं तो YouTube सबसे अच्छा साधन माना जाता है। उसकी वजह मैं आपको बता दूं। देखिए, जब हम ऑनलाइन पढ़ाने जाते हैं तो हमारे पास दो विकल्प होते हैं। पहला तो हम लाइव क्लासेस दें और दूसरा कि हम रिकॉर्डेड क्लासेस दें। लाइव क्लासेस के लिए आपको हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत होती है और हम में से बहुत सारे लोगों के पास ये नहीं होता है। इसकी एक तो वजह यह है कि बहुत सारी जगह तो ये कनेक्शन उपलब्ध ही नहीं है और दूसरी बात ये काफ़ी महंगा मिलता है। अब बात करूंगा रिकॉर्डेड क्लासेस की, तो यहाँ पर आपको हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन नहीं चाहिए। आप स्लो इंटरनेट कनेक्शन पर भी वीडियोस बनाकर उसके बाद उनको एडिट करके, अगर कुछ कमियाँ भी रह जाती हैं उनको भी हटा के आप वीडियो को अपलोड कर सकते हैं और वो सभी विद्यार्थियों के पास अपने वीडियो को, जो भी आपके व्यूअर्स हैं उनके पास पहुँचा सकते हैं। तो यहाँ पर आज मैं बात करने वाला हूँ रिकॉर्डेड वीडियोस की और कैसे आप उन वीडियोस को YouTube पर अपलोड करके अपने विद्यार्थियों को, अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा सकते हैं, अपनी क्लासेस के वीडियोस भेज सकते हैं। YouTube channel बनाना और उस पर वीडियो अपलोड करना, ये दोनों चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगा। चैनल बनाना भी मोबाइल से इतना आसान है, अगर आपके पास सिंगल मोबाइल ही है तो आप मोबाइल से कैसे चैनल बना सकते हैं, कैसे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और कैसे अपलोड करेंगे, ये फुल जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं mybigguide smart class में। इस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। और अगर आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियोस के लिंक दिए गए हैं, वहां से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं कैसे बनाते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही एक YouTube channel और कैसे रिकॉर्डेड वीडियोज़ को अपलोड करते हैं और पहुँचाते हैं अपने स्टूडेंट्स तक।
तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि मोबाइल फ़ोन से एक YouTube channel कैसे बनाते हैं और बहुत ही आसान तरीके से सिंगल क्लिक में आप एक YouTube channel बना सकते हो। आपको बहुत ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में आपको YouTube का जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल करना है और उसको यहाँ पे ओपन करना है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको कि आपकी ईमेल आईडी ज़रूर होनी चाहिए जीमेल पर, क्योंकि जब तक आपकी जीमेल पर आईडी नहीं होगी तब तक आप एक YouTube channel नहीं बना पाएंगे। अब आपको यहाँ पर आपका जो नाम है या आइकन है वो दिखाई देगा, या आपने अगर अपनी जीमेल आईडी पर अपना फ़ोटो लगाया होगा तो वो भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इस पर टैप कीजिए। जैसे आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको आपकी ईमेल आईडी, आपका नाम और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा your channel का। अगर अभी तक आपने कोई भी YouTube channel अपने YouTube अकाउंट पे नहीं बनाया है तो जब आप इस पर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा, यूज़ YouTube एज अभी भारद्वाज। यहाँ पे मेरा नाम आ रहा है क्योंकि मैंने अपने जीमेल की प्रोफाइल में अपना यही नाम डाला था। अब अगर आप अपने नाम से कोई चैनल बनाना चाहते हैं तो बस यहाँ पे नाम बदल दीजिए, या आप अपने खुद के नाम से चैनल बनाना चाहते हैं, जैसे आपका जो भी नाम हो वो नाम आप यहाँ पे डाल दीजिए। फर्स्ट नेम यहाँ डालिए, लास्ट नेम यहाँ डालिए। अगर आपको लगता है कि आप किसी और नाम से चैनल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे नाम चेंज कर दीजिए।
तो नाम चेंज करने का नीचे ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैं बदल देता हूँ इसको, मैं पूरा लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने पूरा नाम लिख दिया। अब सिंगल आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट चैनल पे, तो आपका within a second YouTube channel बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि योर एक्टिविटीज़ इज़ प्राइवेट और अभी create playlist, liked video, subscription सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब इस पर वीडियो कैसे अपलोड करना है, कहाँ से करना है, कैसे रिकॉर्ड करना है, चलिए वो भी समझ लेते हैं। आपको इस एप्लीकेशन से बाहर निकलना है, फिर से YouTube को ओपन करना है। अब जब आप YouTube ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा वीडियो वाला, इस पर आपको टैप करना है और जैसे आप टैप करेंगे तो आपको इसे एक्सेस देना होगा। तो हम चलिए इसको एक्सेस दे देते हैं अपनी मीडिया और लाइब्रेरी की। तो यहाँ पे जैसे हमने इसको एक्सेस दिया तो आप देखें कि यहाँ पे आपको दो ऑप्शन ऊपर दिखाई देंगे, पहला रिकॉर्डेड का और दूसरा गो लाइव का। इसके नीचे आपको ये वीडियोस भी दिखाई देंगे। तो इससे पहले कि आप कोई भी वीडियो यहाँ से सेलेक्ट करके उस पर क्लिक करें, मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी जो क्लास है, जो भी आप क्लास दे रहे हैं वो रिकॉर्ड करनी है। अब देखिए ये वीडियो आपकी गैलरी में आ जाएगा। अब इस वीडियो को YouTube पे कैसे अपलोड करना है चलिए ये भी समझ लेते हैं। तो यहाँ से सीधे आपको YouTube को ओपन करना है और यहाँ पे आप जब ओपन करेंगे तो ये वीडियो आपको यहाँ पे दिखाई देने लग जाएगा, जो अभी हमने क्लास रिकॉर्ड की थी। इस वीडियो पे आपको टैप करना है, रिकॉर्ड पे नहीं जाना है, आपको टैप करना है यहाँ पे। तो जब हम इस वीडियो पे टैप करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये वीडियो YouTube पे आ जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे अपलोड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे लर्न मोर का ऑप्शन मिलेगा और नीचे टाइटल, डिस्क्रिप्शन और उसकी प्राइवेसी पॉलिसी का ऑप्शन मिलेगा। अब सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइटल डाल देना है। तो मैं चलिए टाइटल डाल देता हूँ। इसके नीचे आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डालनी है, यानी इस वीडियो के बारे में बताना है कि ये वीडियो किस विषय पे आपने बनाया है। पूरी जानकारी अगर आप देना चाहें तो यहाँ पे दे दीजिए। देखिए यहाँ पे मैंने डिस्क्रिप्शन डाल दी है। अब आपको यहाँ पे ये जो नीचे वाला ऑप्शन मिल रहा है प्राइवेसी वाला, यहाँ पे आपको तय करना है कि इस वीडियो को YouTube पे कौन-कौन देखेगा। तो जब हम इस पे टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, पहला पब्लिक, अनलिस्टेड और प्राइवेट। तो यदि आप चाहते हैं कि इस वीडियो को YouTube पे कोई भी देख पाए जो YouTube पर हो, तो आप पब्लिक कर दीजिए। दूसरा ऑप्शन है अनलिस्टेड का। तो अगर आप चाहते हैं कि केवल आपके विद्यार्थी, जिन लोगों को आप इस YouTube का लिंक भेजें, इस वीडियो का लिंक भेजें, केवल वही देख पाएँ, तो आप यहाँ से अनलिस्टेड कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं केवल आप ही इस वीडियो को देख पाएँ तो यहाँ से इसको प्राइवेट कर दीजिए। तो बहुत सारे मामलों में क्या होता है कि केवल लोग ये चाहते हैं कि उनके विद्यार्थी ही उस वीडियो को देखें, तो वो अनलिस्टेड कर देते हैं। और अगर वो चाहते हैं कि YouTube पर भी चला जाए और भी लोग उसका फ़ायदा उठा पाएँ, तो यहाँ से पब्लिक कर दीजिए। मैं अपने ज़्यादातर वीडियोज़ को पब्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर पब्लिक को आपको सेलेक्ट करना है। सो नीचे आपको लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसको चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब सिंपल आपको यहाँ पे जाना है अपलोड वाले ऑप्शन पे, इस पर टैप कर दीजिए और ये वीडियो आपका अपलोड होना शुरू हो जाएगा। अभी आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, ये देखिए कितने मिनट लगेंगे और कितने परसेंट अपलोड हो गया।
सो ये वीडियो अभी YouTube पे अपलोड हो चुका है, 95% प्रोसेसिंग पूरी हो गई है। अब देखिए ये वीडियो YouTube पे अपलोड हो चुका है, यहाँ पर लिखा है रेडी टू वॉच, इस पर टैप करिए और देखिए ये वीडियो YouTube पे, और ये देखिए ये वीडियो YouTube पे लाइव जा चुका है। यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन आ रहा है। अब इस वीडियो को आप चाहें तो यहाँ से अपने जो विद्यार्थी हैं उनको शेयर करा सकते हैं whatsapp पे, जीमेल पे, और भी जिस भी माध्यम से आप शेयर करना चाहते हैं। मैंने आपको गूगल क्लासरूम के बारे में भी बताया, तो यहाँ से आप गूगल क्लासरूम पे भी इस वीडियो को शेयर करा सकते हैं। तो इस तरह से आप एक सिंगल क्लिक में YouTube चैनल बनाकर वीडियो रिकॉर्ड करके अपने विद्यार्थियों तक पहुंचा सकते हैं। तो आगे हम और भी चीज़ें जानेंगे online teaching के बारे में, तो जुड़े रहिए इस चैनल के साथ। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।